ज्योतिष आचार्य जी, राशि के अनुसार माता दुर्गा को क्या दान करना चाहिए 9 दिनों तक, और इनसे जातक के ऊपर कैसा प्रभाव पड़ने वाला है?
हर हर महादेव, जय बाबा वैद्यनाथ। <clears throat> नवरात्र के समय जो अब चैत्री नवरात्र आ रहा है, उसमें यदि आप राशि के हिसाब से, जैसे आपकी राशि यदि मेष है तो आप माता रानी को क्या अर्पण करें और अर्पण करने के बाद उस अर्पण किए हुए वस्तु को क्या करें। तो यह जो है मेष राशि वाले माता को लाल चुनरी अर्पण करें और अर्पण करने के बाद वो लाल चुनरी आप कुमारी लड़की को दान भी कर सकते हैं। आप उस अर्पण किए हुए चुनरी को जरूरतमंद, जिसको जो चीज़ जरूरत हो वैसे व्यक्ति को आप दान कर सकते हैं। तो मेष राशि वाले लाल चुनरी माता को अर्पण करें। वृषभ राशि वाले सफ़ेद वस्त्र माता को अर्पण करके दान करें। मिथुन राशि वाले माता के सामने गेहूं रख करके माता को अर्पण करें और वो गेहूं जरूरतमंद को आप दे दें। कर्क राशि वाले गुड़ की मिठाई, सिंह राशि वाले गुलाबी वस्त्र माता को अर्पण करें। कन्या राशि वाले मसूर दाल और तुला राशि वाले सफेद वस्त्र माता को अर्पण करें। वृश्चिक राशि वाले अनार का फल माता को अर्पण करें और जरूरतमंदों को दान करें। धनु राशि वाले पीला पुष्प माता को अर्पण करें। मकर राशि वाले नीले रंग का वस्त्र माता को अर्पण करें एवं दान करें। कुंभ राशि वाले माता को केला अर्पण करें, फल में केला अर्पण करें और केला जो है वह किसी को दान कर दें। मीन राशि वाले खीर, मालपुआ और पूड़ी ये बना करके माता को अर्पण करें और नवरात्रि के समय ये सब जरूरतमंदों को दान करें, भूखे को भोजन करा दें।